तो गयास आप पढ़ते हैं हम लोग लेंज लोग कोई नई चीज नहीं है हम लोग ने न्यूटन थड़ लोग पढ़ाया ना every action has an equal and opposite reaction उसी की तर्च पर लेंज लो भी है actually क्या हुआ कि फेराडे की इस experiment में क्या हो रहा था कि जो कॉइल में जो current flow हो रहा था कॉइल में, suppose कर ये कॉइल था हमारा ठीक है, ये कॉइल था हमारा इस कॉइल में कोई करेंट अब हम लोग देखेंगे कि सही माइने में कौन सा current हम लोग exactly comment करेंगे कि clockwise current flow होता है या फिर anticlockwise flow होता है summarize में वापस से बता दिता हूँ कि किसी coil में अगर हम लोग एक magnet fake रहें, तो उस coil में current कौन सी direction में flow होगा हमें नहीं पता वहीं पता करने के लिए हम लोगों ने या लेंज भाई साब ने थोड़ी सी मेहनत करिए तो इन्होंने क्या बुला है इन्होंने क्या बुला है कि काम करते हैं इन्होंने बुला क्योंकि हमें current से ज्यादा उस induced EMF की ज्यादा हमें चिंता है तो हमने क्या कर दिया लेंज लोंने क्या भूला इंड्यूज लिएमें डप ऑने लिए अपने का क्या करता है इन्दूज रीट तो चलिए स्टेटमेंट से ज्यादा आपको समझने पड़ेगा बेंडिस स्टेटमेंट आपको इंटर्व्यू के लिए काफी काम आएगा ठीक है इतना समझी आप सिर्फर से फ्लेंजलों में कि इस तरह से भी आप समझ सकते हैं तो चलिए अगर मैं देखता हूँ दो एक्जामपल लेता हूँ सपोस्पोस करो यहां पर कोईले यहां पर एक कोईले ठीक है यह कोईले और यहां पर मैंने क्या कर दिया है काम करते हैं इतनी दूरी पर एक मैगनेट रखा हूँ एक मैगनेट रखा हूँ एक मैगनेट रखा हूँ एन और एस ठीक है अब देखो क्या हो रहा है थोड़ी देर बाद हमें इसको समझाने से पह रोल कर देंगे, रोल कर देंगे, तो जो थम दिखाएगा, वो क्या दिखाएगा, नौर्थ का डारेक्शन दिखाएगा, तो ऐसे अगर मैं करता हो, तो अंदर की साइड में नौर्थ है, तो बाहर की साइड में क्या दिखेगा, मुझे साउथ दिखेगा, तो इसको मैं S बो अंदर की साइट क्या है? South. तो बाहर की साइट क्या दिखरा है मुझे? North दिखाए दे रहा है. ठीक है? तो आपको क्या करना है? किसी कॉइल में जो भी कर्रेंट का डिर्क्यन है उस डिर्क्यन में आपको हाथ रखना है उगलिया चार उकर्ल कर देनी है और जो थम दिखाएगा वो क्या दिखाएगा नौत का डिरिक्शन, यह रूल आपको transformer में काम आएगा, ठीक है, तो चलिए वो रूल हम लोग यहाँ पर भी काम करते हैं तो चलिए देखते हैं कि suppose कर यह यह इस तरह से रखा हुआ है अब में क्या कर देता हूँ अब में क्या कर देता हूँ एक काम करते हैं कि यह जो magnet रखा है अब यह magnet अपनी actual position से में थोड़ा सा बढ़ा रहा हूँ, उस side में ले जा रहा हूँ ठीक है, coil के पास में ले जा रहा हूँ coil के पास में ले जा रहाँ उसको मैं जैसे ही coil के पास में ले जाऊंगा N और S ठीक है तो coil क्या होगी देखो ये magnet coil के पास आना चाता है coil के अंदर कौन सा current flow होगा coil के अंदर current वो current flow होगा जिससे की जिससे की ये magnet को वापस धका सके मेगनेट अगर पास में आना चाह रहा है तो इसकी कोशिश क्या रहेगी इसकी कोशिश रहेगी मेगनेट को वापस दूर करना आई बास समझ में इसी वर्ट को बोलते हैं अपोजिशन और यह exact पूरा अपोजिशन नहीं कर पाता है यह कोशिश करता है इस वज़े से क्या है EMF tends to oppose आरजी बास समझ में क्योंकि यह जो करेंट आएगा करेंट असल में कहां से आएगा हमें तो करेंट दिखाई दे रहा है बट करेंट कहां से आ रहा है अंदर क्या हो रहा है induce EMF हो सकता है Collarity का दोनों हो सकता है ठीके अब हम देखते हैं, कि हमें current कैसा flow करवाना है, हम यह current ऐसा flow करवाना है, कि इस magnet को दूर फेक सके, अब magnet को दूर फेक सके, इसका मतलब क्या है, कि हमें बाहर इधर के side south दिखाना है, और इधर के side क्या दिखाना है, नौर दिखाना है, तभी काम होगा, क्योंकि south south क्या करेग अब देखते हैं, कि अगर मैंने current downward कर दिया, downward कर दिया, curl को रखो, curl कर रहा है इधर किसा नॉर्थ, बिल्कुल आ रहा है नॉर्थ, इधर साउत आ रहा है, तो इस तरह से हम लोग क्या बोल देंगे, कि downward current इसमें flow करेगा, तब ही क्या कर सकता है, यह oppose कर सकता है, तब ही इसको इसको वापस coil को बहार फेकने की, या दूर करने की कोशिश करेगा, चलिए, तो यहां से हम लोग क्या बोल सकते हैं, कि current का direction अगर मैं देखू, तो downward, क्या बोल देंगे हम लोग, downward direction, downward, यह कई सारी exam में भी पूछा हुआ, downward current, ठीक है, अब हम लोग एक और example लेते, suppose करो मै मैंने, अब यह वापस से coil ले लिया, यह वापस से coil ले लिया, ठीक है, अब मैं क्या कर देता हूँ, अब मैं थोड़ी तर के लिए, magnet को दूर करता हूँ, magnet को दूर ले जा रहा हूँ, जब दूर ले जाओंगा, तब भी इनको दिक्कत है, n और, s, तब भी coil को क्या ले जा रहा हूँ, तो पास में लाने के लिए क्या होगा, इधर n develop होना ची, इधर s develop होना ची, तब ही तो क्या होगा, attraction होगा, तब ही तो क्या होगा, attraction, attraction, ठीक है, attraction होगा, तो यहाँ north लाने के लिए हमें current का direction क्या बनाना पड़ेगा, upward बनाना पड़ेगा, upward current flow होगा, त तो North और South क्या करेंगे? Attract करेंगे तो उस साइड में खीचने की कोशिश करेंगा तो that is a position इधर repel इधर attract इसका मतलब देखो क्या हो रहा है कि current तो बाद में बन रहा है current ये जो current आ रहा है current आ रहा है तो बाद में बन रहा है किस से बन रहा होगा? induced EMF की polarity से तो बन रहा होगा induced EMF की polarity decide कर रहे होगा current किस तरह से flow होना चाहिए तो पहले induced EMF develop हुआ होगा उसके बाद current flow करा होगा तो हम current ना बोलते होगे direct किसको बोलेंगे EMF 2 हम लोग किसकी polarity की बाद करेंगे EMF की polarity की बाद करेंगे अपड़ी statement the polarity of induced EMF is such that the EMF tends to oppose the cause which has induced it आरी बास अज में जो induced होगा वो क्या होगा opposition factor है तब I hope आपको समझ में आ रही होगी सारी चीज़े इस example से यह कई सारी examples में आया हुआ gate में तो नहीं पूछते है बट यह idea आपको proper होना चाहिए क्योंकि कई लोग यह नहीं पता होता है कि current का position हो रहा है EMF का current बाद में आ रहा है coil में ठीक है पूरा का पूरा कहानी हमारी faraday experiment से जुड़ी हुए faraday experiment ने क्या दिखा है galvanimeter में हमें क्या दिखा है deflection दिखाया और ओ deflection क्या current के form में था बट deflection के पहले क्या आया था induced EMF आया होगा उस induced EMF को ही हम लोग आगे चलके लेके चल रहे है क्योंकि induced EMF जितना जादा होगा उतना जादा हमारा क्या होगा current होगा ठीक है guys तो यहाँ पे हम लोगोंने देख लिया कि जब यह हमारा magnet हम लोग कोईल के पास में ले जाना चाहरे है तो कोईल के अंदर जो भी induced EMF develop हो रहा हो क्या बोलेगा कोईल को दूर ले जाने का बोलेगा मतलब कोई भी हमारा every action has an equivalent opposite reaction तो यह equal तो नहीं बोलेंगे tends to oppose मतलब पूरी तरह से oppose नहीं कर पाता है क्योंकि machine इसी पर work करती पूरी तरह से oppose कर देगा तो नहीं काम चलेगा हम कोशिश करेंगे oppose करने की और बहुत ज़्यादा हट तक 80% time हम लोग oppose कर देंगे उतने में हमारा काम हो जाएगा उसी opposition के कारण हमारी machines घूमती है या फिर हमारा इंडियोजीमेफ या जो टोर्ग डिवलप होना ये सारी चीज़ा आगे चलती रहेगी तो चलिए अब mathematics की बारी आईए अब normal लोगों को हम लोग ऐसे नहीं समझा सकते ठीक है अब हम लोग को समझाने की बारी आई तो इस opposition factor को हम लोग क्या करें introduce करें अगर mathematics से तो हम लोग क्या बोलेंगे equal to induce EMF equal to minus sign से denote करेंगे N d5 by dt तो ये जो minus sign है ये असल में हमारा opposition का sign है opposition opposition का जो भी induce EMF हो रहा है वो opposition में हो रहा है ठीक है modified faraday low faraday low modified faraday low क्योंकि length ने क्या करा है इसकी help कर ये minus sign लगाने के लिए ठीक है तो इस तरीके से हमारा actual faraday low क्या हो था modified faraday low minus n d5 by dt बट कोई आप से पूछे directly faraday low तो आप magnitude की बार करो कि ये sign है किस ने दिया है length ने दिया है ठीक है guys तो अब हम लोग आगे चलते हैं कि पूरा induce gmf अगर create होना है तो n तो चलो constant है जितना coil पर depend करता है बट ये जो flux है phi phi क्या है ba cos theta इसमें क्या है किसी भी इन तीनों में से ba और theta cos theta ba cos theta तीनों में से अगर एक भी चीज variable हो गई तो हमारा change in flux हो गया देखो इन तीनों में से क्या हो गई एक भी चीज vary हो गई either b vary हो जाए a vary हो जाए या theta vary हो जाए इन तीनों में से एक भी vary हो गई तो क्या हो गया variable flux हो गया और variable जैसे ही flux हुआ तो हमारा induce gmf डेवलप हो गया क्योंकि constant अगर flux हो गया तो क्या हो जाएगा differentiation? Zero. तो क्या बूल सकते हैं? आज से हम लोग flux is like a blood in human body. अगर जब तक circulation में, जब तक क्या है हमारे अंदर induz EMF develop हो रहा है हम जिन्दा है. जैसे ही अगर ठहरा हो गया blood का, या हम लोग क्या बूल सकते हैं? constant हो गया blood, circulation बंद हो गया, इसका मतलब क्या हुआ हम die out हो सकते हैं? क्योंकि उस time पे induz EMF machine में develop नहीं होता है. तो हमें क्या चाहिए? यह flux variable चाहिए with respect to time. चलिए देखते हैं किस तरह से, देखो time के respect में भी हो सकता है, किसी और respect में भी हो सकता है. इक है गाइस?